Hello and welcome to your very own YouTube channel Desi Pataka. मैं हूँ आराधना आपके साथ। घर की पहली गुंडी, यानी कि Bigg Boss 14 की कंटेस्टेंट pavitra punia ने इंटरव्यू दिया है। क्या कुछ बोला है पवित्रा ने घर से बेघर होकर, बताने वाली हूँ इस वीडियो में। लेकिन अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। pavitra punia ने अपने exclusive interview में बोला है कि Rubina is a very smart lady, उसको घर में सबने गलत समझा। इनिशियली मुझे भी वो गलत लगती थी, लेकिन जब उनके साथ बैठी मैं तो पता चला कि उसका एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू होता है। फॉर मी रुबीना डिजर्व नहीं करती टॉप चार। For me Rubina deserve to win the show. Ejaz या रुबीना में से कोई भी जीते। और पवित्रा ने, अ, शो को कहा, शो के लिए भी काफ़ी कुछ कहा है। कहा कि मेरा इविक्शन वोट्स के ऊपर नहीं हुआ, मुझे पहले लगता था कि मैंने एक हफ्ता लो हुई हूँ इस वजह से निकाला गया, बट जब प्रोमो देखा अर्शी खान आ रही है तो मुझे यकीन हो गया मुझे इस वजह से निकाला क्योंकि अर्शी खान और मेरा बहुत बड़ा क्लैश है। बहुत बड़ी बात बोली है यहाँ पर पवित्रा ने। एक इवेंट पे मैंने बोल दिया था कौन अर्शी खान, तो उसके बाद से अर्शी ने वो इवेंट छोड़ दिया था। हो सकता है अर्शी ने शो पे आने के लिए शर्त रखी कि पवित्रा को निकालो तभी मैं आऊंगी। और दोस्तों पवित्रा ने यहाँ पर शो को बायस्ड भी बोला है इस चीज़ को देखते हुए। हमने देखा है घर में कई बार इस तरह के, अ, गणित को Bigg Boss खेल देते हैं कि किसी कंटेस्टेंट को निकाल दिया क्योंकि दूसरा कंटेस्टेंट जो आ रहा होता है उसकी नहीं बनती है घर में रहने वाले कंटेस्टेंट से। पवित्रा ने अपने टॉप चार बताए हैं, एजाज, अभिनव शुक्ला, रुबीना दिलायक और राहुल वैद्य। पवित्रा ने जैस्मीन को फेक औरत कहा है और कहा है अपने चिर परिचित अंदाज में, डायन भी सात घर छोड़कर हमला करती है, इसने तो रुबीना अपनी दोस्ती को ही डस लिया। और पवित्रा ने कहा है कि बाहर मैं अभिनव और रुबीना एजाज के साथ, इन तीनों के साथ टच में जरूर रहूंगी। एजाज के लिए बोला है he is a gamer, वो गेम खेल रहे हैं और उनकी गेम बहुत स्ट्रांग है, बट मैं दिल से खेलती हूँ और वो दिमाग से। पवित्रा ने राहुल और निक्की की जो कल फाइट हुई तो बोला कि धुआं वहीं उठता है जहां पर आग होती है, कुछ तो सच्चाई होगी निक्की की बात में। तो भाई यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े खुलासे करती हुई नजर आई हैं pavitra punia। एक स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट थी Bigg Boss सीजन 14 की। अ, मुझे लगता है वो घर में रहना डिजर्व करती थी, पर, अ, पवित्रा ने जैसा बताया कि अर्शी की वजह से उनको निकाला गया है। हो सकता है पवित्रा की बातों में सच्चाई हो, दम हो, क्योंकि पवित्रा झूठ तो नहीं बोलती। खैर, आपका क्या कहना है पवित्रा की बातों के बारे में कमेंट्स में जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। Good bye.